हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए टॉपिक के साथ फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा moxicip 400 mg tablet के बारे में। moxicip 400 mg tablet के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड या आपके हेल्थ से रिलेटेड, तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। moxicip 400 mg tablet एक बहुत ही पुराना और बहुत ही जाना माना एंटीबायोटिक मेडिसिन है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से बैक्टीरिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन के इलाज के लिए इसे यूज़ किया जाता है। जैसे कि किसी को निमोनिया की प्रॉब्लम्स, फेफड़ों में इन्फेक्शन, इसके अलावा और भी कई प्रॉब्लम्स में इसके benefits देखे जाते हैं, जो हम आगे इस वीडियो में जानेंगे और ये भी जानेंगे इसे यूज़ करने का सही तरीका। साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इन्हें इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो आप लोग वीडियो देखते रहिए। चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग। आप स्क्रीन पे देख रहे होगे moxicip 400 mg tablet, ये एक पत्ते में 10 टैबलेट आती हैं और इस 10 टैबलेट का जो प्राइस है वो है लगभग दो सौ बयासी रुपये, यानी two hundred eighty two rupees only. Company इसे बनाती है सिप्ला लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है moxifloxacin 400 mg। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि इन्हें इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिन लोगों ने शराब का सेवन कर रखा हो उस टाइम इस दवा का इस्तेमाल ना करें, और जो महिला अपने बच्चे को स्तनपान कराती हैं वो महिला भी इसका इस्तेमाल ना करें, और 5 साल से कम उम्र के बच्चों को ये दवा ना दें, बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें। बस इन लोगों को ये दवा नहीं देनी है। अगर फिर भी ये लोग यूज़ करना चाहते हैं तो पहले डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद इस्तेमाल करें, या फिर अगर डॉक्टर चेकअप के बाद देते हैं तो बेझिझक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, आप चाहो तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा, आप वहां क्लिक करके मेरे साथ डायरेक्ट जुड़ सकते हो। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ ये किन किन प्रॉब्लम्स में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, यानी इसके benefits देखे जाते हैं। दोस्तों, अगर किसी के लंग्स में इन्फेक्शन हो गया हो तो लंग्स के इन्फेक्शन को ये ठीक करता है। जैसे कि किसी को निमोनिया हो गया हो तो निमोनिया को भी ये ठीक करता है, या फिर किसी को ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो तो ब्रोंकाइटिस में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, कई बार ये टीबी पेशेंट को भी दिया जाता है क्योंकि उनके लंग्स में इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। और अगर किसी के आंखों में इन्फेक्शन हो गया हो, आंखें रेड हो रही हो या फिर आंखों से पानी गिर रहा हो, जलन बहुत ज़्यादा हो रही हो, तो इसे दिया जाता है। और साथ-साथ ये यूरिन इन्फेक्शन के इलाज के लिए भी दिया जाता है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा पेशाब के रास्ते में जलन, खुजली और जलन के साथ-साथ दर्द भी हो रहा हो, ऐसी कंडीशन में इस दवा को देना बहुत ज़रूरी हो जाता है और ये दवा देने के बाद पेशेंट को काफ़ी आराम मिलता है।
और अगर किसी को स्किन इन्फेक्शन हो तो स्किन इन्फेक्शन को भी ये ठीक करता है, जैसे कि दाने या फोड़ा या फुंसी किसी प्रकार के, तो इसे भी ये ठीक करता है। दोस्तों, कान और नाक से रिलेटेड प्रॉब्लम में में भी बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है और एंटीबायोटिक मेडिसिन के कई वर्क होते हैं। तो कान अगर किसी का बहरा हो या फिर कान में फोड़ा फुंसी हो गई तो उसे ये ठीक करता है, या फिर किसी की नाक बहुत ज़्यादा बहरी हो तो नाक बहने को भी ये बंद कर देता है, या फिर कोई जल गया हो तो जलने को ठीक करने के लिए भी ये बहुत ही कारगर होता है। और ये साथ साथ इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन में भी कई बार दिया जाता है, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है। तो दोस्तों, ये थे प्रॉब्लम्स जिनमें ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, जिसमें इसके सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स देखे जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ इसे यूज़ कैसे करना होता है। दोस्तों, इस टैबलेट का इस्तेमाल एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद लेना होता है। बच्चों को देना चाहते हो तो बच्चों में ये आधी टैबलेट सुबह, आधी टैबलेट शाम को छः साल से बारह तेरह साल के बच्चों में आप दे सकते हैं। इस तरीके से बच्चों में भी ये दिया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ इससे क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, जब आप इस टैबलेट को लेते हो तो आपको दिक्कत ये हो सकती है कि आपको बहुत ज़्यादा दस्त लग जाए, या फिर आपको सिर में तेज़ दर्द होने लगे, या उल्टी सा मन या उल्टी होने लगे, या फिर चक्कर आने लगे। ये सारे इसके सिम्टम्स हैं जो कि ये आपको सूट नहीं हो रहा है। साथ साथ मैं आपको बता दूं, कई लोगों को अपच की प्रॉब्लम भी होने लगती है, यानी कि खाना सही से डाइजेस्ट नहीं होता है, तो ये भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। और जब कोई दवा आपको सूट ना हो तो तुरंत आपको नज़दीकी डॉक्टर से मिलना चाहिए, और कोई भी दवा यूज़ करने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह एक बार ज़रूर लें, उसके बाद ही कोई भी दवा यूज़ करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.